नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं pahad TV और आपके साथ मैं हूं नितिशा। देहरादून के NIVH में छात्राओं के साथ छेड़छाड़ के मामले में नैनीताल हाईकोर्ट ने सुनवाई करते हुए यूनियन ऑफ इंडिया के शपथ पत्र के साथ अपराधियों के खिलाफ आज तक की गई कार्रवाई की दो सप्ताह में विस्तृत रिपोर्ट पेश करने के आदेश दिए हैं। मामले की सुनवाई के लिए 18 नवंबर की तिथि नियत की गई है। मामले में NIVH की तरफ से कोर्ट में शपथ पत्र पेश कर कहा गया कि उनके द्वारा छोटे और बड़े बच्चों के रहने के लिए अलग-अलग हॉस्टल में व्यवस्था की जा रही है। साथ ही 9 सितंबर को घटित घटना पर 11 सितंबर को एफआईआर दर्ज की जा चुकी है। आपको बता दें कि देहरादून के राष्ट्रीय दृष्टि बाधित संस्थान में छात्राओं के साथ छेड़छाड़ और यौन उत्पीड़न के मामले को नैनीताल हाईकोर्ट की खंडपीठ ने स्वतः संज्ञान में लिया था और कोर्ट ने मामले को गंभीरता से लेते हुए अपराधियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के आदेश भी दिए थे।
NIVH के मामले में आज सुनवाई हुई और कोर्ट ने एक तो NIVH के द्वारा ये एफिडेविट दाखिल किया गया कि जो दो तारीख को एक सोडोमी का केस हो गया था छोटे बच्चे के खिलाफ ऊपर बड़े बच्चे बड़े स्टूडेंट के द्वारा, तो एक तो उसमें उन्होंने बताया कि हमने हॉस्टल्स को बाइफर्केट कर दिया है, छोटे बच्चे अलग रहेंगे और दो तक के और तीन से पाँच तक के बच्चे अलग रहेंगे हॉस्टल में, छः से आठ तक के बच्चे अलग रहेंगे और नौ से बारह तक के अलग रहेंगे। इसकी जानकारी दी है, फोटोग्राफ्स लगाई हैं। साथ ही कोर्ट ने आज जो डायरेक्ट किया है, यूनियन ऑफ इंडिया को डायरेक्ट किया है कि वो जो है दो हफ्ता के अंदर एफिडेविट दाखिल करें और अठारह तारीख को केस लगाया है और ये उनसे बताने को कहा है कि जो जो अधिकारियों के खिलाफ एक्शन लिए गए थे इस मामलों में, उसमें वो कार्रवाई विभागीय भी और क्रिमिनल भी कहाँ तक पहुंची है, इसके बारे में जानकारी दें कोर्ट को।